Hey kids, welcome back to Magnet Brains. This is Khushi Bhatnagar and today we are going to do a new chapter which is chapter seven, which is Experiments with Water. What is the meaning of experiments? Experiments means कुछ कुछ चीज़ें नई नई सीखना, नई नई चीज़ एक्सपेरिमेंट करना, नई नई चीज़ करके देखना कि इस चीज़ को करने के बाद क्या होता है। Okay, when we don't know कि अगर हम ऐसा करेंगे तो क्या होगा, that is our experiment. कि जब हमें पता नहीं है कि किस चीज़ का रिटर्न क्या होगा, इस चीज़ को करने का रिजल्ट क्या होगा, that is a experiment. तो हम कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे इस चैप्टर में विद the water. किसके साथ? वाटर के साथ। सो, ये जो एक्सपेरिमेंट्स हैं इससे आप बहुत सारी चीज़ न्यू न्यू थिंग्स लर्न करने वाले हो and this is a very interesting chapter क्योंकि आप ये सारे एक्सपेरिमेंट्स मेरे साथ when I will you discuss, when हम डिस्कस करेंगे सारे एक्सपेरिमेंट, जब मैं आपको ये सारे एक्सपेरिमेंट्स दूंगी तो आप एक घर में ट्राई भी कर सकते हो मेरे साथ साथ, because very easy experiments और घर में ये बहुत इजीली आप ट्राई कर सकते हो। सो, हम एक्सपेरिमेंट्स के साथ बहुत ज़्यादा जल्दी स्टार्ट करते हैं, जिससे you come to know कि एक्सपेरिमेंट्स रियली होते क्या हैं। Okay, so Ayesha was waiting for the dinner. Today Ammi was making her favorite food, puri with the spicy potatoes. So जो उसकी मदर है, अम्मी means mother. Okay, so Ayesha की जो मदर है वो क्या कर रही है, डिनर कुक कर रही है और आयशा जो है वो ज़्यादा वेट कर रही है कि कब डिनर बनेगा क्योंकि उसका टेस्टी फूड बन रहा है which is puri with the spicy potatoes. So Aisha watched as her mother rolled out the puri and put it in the hot oil. उसने क्या देखा, वो नोटिस कर रही थी कि how mother is cooking. हम भी नोटिस करते हैं ना, जब हमारी मदर्स कुक कर रही होती हैं किचन में तो हम भी नोटिस करते हैं कि कैसे कुक कर रही हैं। उन कुकिंग से हम देख तो लेते हैं बट हम कभी सोचते नहीं हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। सो, जैसे ही आयशा की मदर ने एक पूरी को रोल्ड आउट किया, उसके बाद वो पूरी कहाँ डाल दी, हॉट ऑयल में डाल दी। So she saw that at first the puri sank to the bottom of the pan and is puffer out the puri came up and start floating on the oil. उसने क्या देखा कि स्टार्टिंग में जो है पूरी वो तुरंत कैसे चली जाती है, कढ़ाई में बिल्कुल नीचे को चली जाती है, राइट। जो पैन होता है जिसमें आप पूरी बना रहे होते हैं वो पूरी क्या होती है, जो पैन होता है उसमें बिल्कुल बॉटम में सैंक हो जाती है। सैंक यानी बिल्कुल डूब जाती है ऑयल के अंदर, राइट। बट जैसे ही आप उसको थोड़ी देर बाद वो पफ अप हो जाती है, जब वो फूल जाती है पूरी पफ अप हो जाती है तो वो ऊपर आ जाती है ऑयल के एंड वो फ्लोट करने लगती है। फ्लोटिंग यानी तैरने लगती है अबव the oil. सो ऐसा क्यों होता है, उसने ये चीज़ को नोटिस किया, आपने भी नोटिस किया होगा बट you never think कि ऐसा क्यों होता है। सो, आज हम सोचेंगे कि ऐसा क्यों होता है। Okay, then afterwards One puri did not puff up and did not float like the others. फिर उसने ये देखा कि जो एक पूरी है वो पफ अप नहीं हुई और बाकियों की तरह फ्लोट नहीं हुई, तैरी नहीं, वो तो अंदर ही रह गई। So on seeing this, Aisha took some dough and rolled into a ball and she flattened it and put it in a bowl of water. Alas, it sank to the bottom and stayed there. फिर उसने क्या देखा कि उसने ये जब चीज़ें देखी कि why this puri didn't come up, इसने एक पूरी जो पफ्ड अप नहीं हुई तो वो ऊपर भी नहीं आई। सो ऐसा क्यों हुआ? तो उसने तुरंत क्या किया, एक बोल लिया जिसमें उसने वाटर पुट किया। फिर उसने एक डो लिया। What is dough? जो आटे की एक हम लोई कहते हैं वो होता है डो। सो उसने वो डो लिया एंड उसको बॉल शेप में करके उसको फ्लैट करके she put it in a water with bowl of water, उस बोल के अंदर उसने पुट कर दिया। जब वो करा तो वो सैंक नहीं हुई, वो फ्लोट नहीं हुई, वो क्या हो गई, सैंक हो गई। सैंक यानी वो डूब गई पानी के अंदर पूरी। फिर वो ऊपर नहीं आई। क्यों नहीं आई ऊपर? और वहीं के वहीं वहीं बॉटम में स्टे हो गई। क्यों ऐसा हुआ कि वो ऊपर नहीं आई और तैरी नहीं? क्यों वो फ्लोट नहीं हुई, वो सैंक हो गई। फ्लोट यानी होता है तैरना, सैंक यानी होता है डूबना। सो, ऐसा क्यों हुआ कि वो सिंक नहीं हो पाई बट वो सिंक हो गई पर वो फ्लोट नहीं हो पाई? So why why this happens? ऐसा क्यों हुआ? क्या आपने कभी सोचा कि ऐसा क्यों होता है कि कोई चीज़ें हमारी डूब जाती हैं बट कोई चीज़ें पानी में तैरने लगती हैं? So all these things we are going to study. बस just wait for a seconds. Okay, so हम देखते हैं। सो, कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस हम जब सॉल्व करेंगे मिड ऑफ the chapter के आपके क्वेश्चंस हैं, बीच बीच में तो सारे क्वेश्चंस भी हम कंटिन्यू वे में डिस्कस करते जाएंगे। Okay, so question is, Aisha put a puffed puri in a bowl of water, would it sink or float? So उसने एक पफ पूरी डाल दी। पफ्ड पूरी यानी कि जो फूली हुई पूरी होती है वो उसने ली और वाटर बॉल में डाल दी, तो वो सैंक करेगी कि फ्लोट हो जाएगी? सो, वो सैंक वो फ्लोट हो जाएगी। फ्लोट यानी वो तैरने लगेगी, क्योंकि फिर हमने ये देखा क्योंकि वो डिफरेंस क्या है कि वो पफ्ड पूरी थी और जो पहले हमने डाली थी वो तो सिर्फ फ्लैट पूरी थी, वो सैंक नहीं हो पाई, वो सैंक हो गई, वो फ्लोट नहीं हो पाई। और जो हमारी पफ्ड पूरी थी वो फ्लोट होने लगी, वो तैरने लगी। कौन सी पूरी? पफ, जो बिल्कुल रोल बिल्कुल पफ हो जाती है, फूल जाती है, वो वाली पूरी फ्लोट होने लगी, तैरने लगी। So the puri would float. Why that we are going to read. But जो पूरी थी वो फ्लोट होने लगी। कौन सी पूरी? जो पफ्ड पूरी थी, जो फूली हुई पूरी थी, right. Next, you put a steel plate on a water, would it sink or float? What would happen to a spoon? So इनने बोला कि एक वाटर लो, उसमें क्या करो, एक स्टील की जो प्लेट है अपनी स्टील की प्लेट में क्या, स्टील की प्लेट को वाटर में डालो और देखो कि वो सिंक हो जाएगी यानी डूब जाएगी कि फ्लोट यानी तैरती रहेगी। तो क्या होगा उसके साथ? क्या वो सिंक हो जाएगी, क्या वो तैरती रहेगी? तो उसके साथ क्या होगा?
So what would happen to a spoon? एक स्पून के साथ क्या होगा? तो आपको दोनों चीज़ के साथ बताना है, स्टील प्लेट एंड स्पून, दोनों चीज़ों के साथ कि कौन सी चीज़ सिंक करेगी यानी कि डूब जाएगी और कौन सी चीज़ फ्लोट करेगी यानी कि तैर जाएगी। So answer is, if I put the steel plate carefully on water it would float, the spoon would sink. तो जो स्पून है वो सिंक हो जाएगी यानी वो डूब जाएगी, बट जो स्टील प्लेट है वो क्या होगी, वो केयरफुली फ्लोट होने लगेगी। जो अगर आपने केयरफुली यानी अच्छे तरीके से डाली तो वो फ्लोट होने लगेगी। Why? Again you can ask me कि मैम ऐसा क्यों हो रहा है कि कोई चीज़ तो बिल्कुल डूब रही है पर कोई चीज़ तो तैर रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? So wait, I will tell you कि ऐसा क्यों हो रहा है। पहले हम क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे, पहले मैं आपका कंफ्यूजन बढ़ाती हूँ, फिर I will give you a solution. Okay, so next, would the cap of a plastic bottle sink or float on water? Cap यानी कि जो ढक्कन होता है हमारे प्लास्टिक बॉटल का, क्या वो सिंक होगा कि फ्लोट होगा, क्या वो डूब जाएगा, क्या वो तैरेगा, क्या होगा उसके साथ? So the cap of the plastic bottle will float on the water. वो जो कैप होगा वो फ्लोट करने लगेगा, क्या करने लगेगा, तैरने लगेगा इन the water. सो हमने कुछ चीजें देखी जो फ्लोट हो रही हैं वाटर में, वो हैं पफ्ड पूरी और कैप ऑफ the bottle. और क्या देखा हमने, हमने देखा कि हमारी स्टील प्लेट। सो ये चीजें हमने देखी जो कि तैर पा रही हैं, पफ्ड पूरी भी तैर रही है पानी में, एंड और हमारी कैप ऑफ बॉटल, कैप यानी ढक्कन हमारे बॉटल का वो भी तैर रहा है, स्टील प्लेट भी तैर रही है। सो ये सारी जो चीजें हैं ये क्या हो रही हैं, ये हो रही हैं फ्लोट। ये क्या हो रही हैं, फ्लोट। अब क्यों हो रही हैं, अगेन why, ऐसा क्यों हो रहा है कि ये ये चीज़ें फ्लोट हो रही हैं और कुछ चीज़ें सिंक हो रही है? सिंक क्या क्या हो रही है, सिंक हो रही है हमारी स्पून और सिंपल हमारी पूरी जो, अगर हम इसके बात करें फ्लैट पूरी जो है हमारी सिंक हो रही है। तो ये चीज़ें सिंक क्यों हो रही हैं, क्यों हो रही हैं, क्यों हो रही हैं? So I will tell you why, but उससे पहले हम एक और एक्सपेरिमेंट देखते हैं, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे दोनों एक्सपेरिमेंट के बारे में कि ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट और। So in the evening Ayesha went for a bath. Evening में क्या हुआ, आयशा बाथ लेने के लिए गई, she goes for a नहाने के लिए in the bathroom. She just had come out when her mother called. जैसे ही वो बाहर आई तो उसकी मदर ने उसको बुलाया। So Ayesha, you have dropped the soap in the water again. उनने क्या बोला, तुमने वापस से साबुन को पानी में गिरा दिया। सोप is a साबुन। So take out and put it in a soap case. उसको जैसे जल्दी से बाहर निकालो और सोप केस में रख दो। सोप केस जिसमें हम सोप को रखते हैं। सो उसने Then क्या हुआ, Ayesha was in hurry and the soap case fell out of her hands. Ayesha बहुत जल्दी में आई तो उससे क्या हुआ, सोप केस जो था वो पानी में गिर गया। And it start floating on the water. और वो भी क्या होने लगा, फ्लोट होने लगा वाटर में। कैसे? Like this, it is floating. Ayesha gently put the soap in the soap case. और उसने जैसे ही सोप को एज अ फ्लोट हो रहा है सोप केस, और उसी में उसने क्या रख दिया, सोप रख दिया। She saw that the case continued to the float even with the soap in it. और सोप रखने के बाद भी वो ऐसे ही क्या करता रहा, फ्लोट करता रहा, वो नीचे नहीं डूबा, वो फ्लोट करता रहा, वो सिंक नहीं हुआ, वो फ्लोट करता रहा सोप रखने से पहले भी और सोप रखने के बाद भी। As you can see in the picture, यहाँ पे वो फ्लोट कर रहा है जब हमने उसमें क्या रख दिया, सोप रख दिया। बट जब सोप नहीं था तब भी वो फ्लोट कर रहा था। So in both the cases the जो सोप केस है वो क्या हो रहा है, फ्लोट हो रहा है। So why? So in the question, next question is, have you seen that something float on water while other thing sink? Think how this happened. So यही तो हमारा क्वेश्चन था कि कुछ चीज़ें जो हैं वो फ्लोट हो रही हैं बट कुछ चीज़ें जो हैं वो सिंक हो रही है, कुछ चीज़ें जो हैं वो तैर रही हैं बट कुछ चीज़ें जो हैं वो डूब रही हैं। सो, ऐसा क्यों हो रहा है? Think how this happened. So yes, I have observed that certain things float on water while others sink. हाँ, ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें क्या होती हैं, सिंक होती हैं और कुछ चीज़ें फ्लोट होती हैं, कुछ चीज़ें डूब जाती हैं पर कुछ चीज़ें तैरने लगती हैं। सो ऐसा क्यों होता है? So everything displays water equal to its volume. If the displayed water is more than the weight of the thing, then the thing floats, otherwise it sinks in the water. So ऐसा क्यों होता है? उसका रीज़न है ये। क्या रीज़न है? Everything displays water is equal to its value volume. जितना भी जो वाटर है उतना ही होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, हमने एग्जाम्पल की बात करते हैं कि जो हमने ली थी tap, okay, soap case. So जो सोप केस था हमारा, उससे वो कहाँ पे हमने रखा था, बकेट में। जो बकेट थी फुल ऑफ वाटर, बकेट क्या थी, फुल ऑफ वाटर। सो बहुत सारा पानी था बकेट में, ओके। और जो हमारा सोप केस था उसका वेट कैसा होगा, कम होगा। जो पानी की भरी हुई बाल्टी का वेट है और जो सोप केस का वेट है, किसका वेट कम है, सोप केस का वेट कम है। सो आप जब भी ऐसी कोई चीज़ जिसमें वाटर बहुत ज़्यादा हो और जो थिंग है उसका वेट कम हो, पानी का वेट ज़्यादा हो और जो चीज़ आप ऊपर रख रहे हो, पानी में डाल रहे हो, वो चीज़ का वेट कम हो, तो वो चीज़ हमेशा फ्लोट करेगी। वो चीज़ क्या करेगी? वो चीज़ हमेशा फ्लोट करेगी। अगर डिस्प्लेड वाटर, डिस्प्लेड वाटर क्या होता है? जितना वाटर है ऑलरेडी उस जगह में, बकेट है हमारे पास, बकेट भी बड़ी है और बकेट में फुल ऑफ वाटर है, तो ऑब्वियसली जो वाटर है वो more than the weight of a thing. Of course क्या हो गया, पानी की चीज, पानी से वो जो थिंग का वेट है वो ज़्यादा हो गया, पानी का वेट, पानी का वेट ज़्यादा हो गया और जो सोप केस था उसका वेट कम हो गया, राइट। तो जब भी पानी का वेट ज़्यादा होगा अदर थिंग से तो वो क्या करने लगेगी, वो फ्लोट करने लगेगी, जो कि सेम हर जगह पे हुआ। अगर हम फ्रॉम the first case से देखें, जिस फर्स्ट केस में क्या हुआ था कि आयशा ने जो एक पूरी थी जो कि सिर्फ उसने रोल आउट करके थोड़ा फ्लैट करके उसको कहाँ रख दिया था, उसको रख दिया था वाटर के अंदर। सो water का वेट क्या था, ज़्यादा था और उसका वेट कम था, और नहीं उस लोई का वेट ज़्यादा हो गया था। क्यों? क्योंकि वो अभी बहुत ज़्यादा वेट की थी और जो बोल में, बोल कितनी छोटी सी कटोरी होती है, उसका वेट कम था पानी का, और वो जो डो था उसका वेट ज़्यादा था, तो वो कैसी हो गई, वो सिंक हो गई। सिंक यानी डूब गई, क्योंकि जो थिंग थी उसका वेट ज़्यादा था और वाटर जो था वो कम था। जब भी वाटर कम होगा और जो आप मटेरियल डाल रहे हो वो ज़्यादा होगा तो वो हमेशा डूब जाएगा, और जब वाटर ज़्यादा होगा और जो थिंग आप उसके अंदर डाल रहे हो वो कम वेट की होगी तो वो फ्लोट करने लगेगी, right. Are you able to understand? So this is the reason behind why this is happening कि कुछ चीज़ें फ्लोट करती हैं और कुछ चीज़ें डूब जाती हैं। ऐसा क्यों होता है? Is depends on the weight of the water and weight of the thing. So हमने जितने केसेस देखे, फिर हमने देखा एक टैप का, कैप ऑफ the bottle, तो कैप ऑफ the bottle का वेट कम था और जो पानी था उसका वेट ज़्यादा था, तो जो टैप था, कैप थी वो क्या करने लगी, फ्लोट करने लगी। ओके, सो ये सारे केसेस जो हमने फ्लोट वाले देखे, we remember that कि हाँ ऐसा क्यों होता है, जब चीज़ का वेट जो है वो कम होगा, पानी का वेट ज़्यादा होगा तो वो फ्लोट करने लगेगी। अगर पानी का वेट कम है और चीज़ का वेट ज़्यादा है तो वो डूब जाएगी। Are you able to understand? One more time, अगर जो हमारे पास वाटर है उसका वेट ज़्यादा है, हमारे पास ज़्यादा वाटर है, ओके, और जो थिंग है वो बहुत लाइट वेट की, बहुत हल्की है, तो आप जैसे ही पानी में डालोगे वो फ्लोट करने लगेगी। सिमिलरली वाटर कम है और आप कोई भारी चीज़ वाटर में डाल दोगे तो क्या होगा, वो डूब जाएगी, वो सिंक नहीं कर, वो सिंक हो जाएगी, फ्लोट नहीं कर पाएगी, right. So this is the reason कि हमारे पास जो कुछ चीज़ें हैं वो फ्लोट करती हैं और कुछ चीज़ें सिंक करती हैं in the water. Okay, now this is a little poem, small poem which we read, Y O Y. Poem का नाम क्या है? Poem का नाम है Y O Y. So poem, poem is a wooden boat in water will float, but a needle will sink. Why does happen? Let me think. A iron ship will also float, though it's much heavier than my boat.
But a needle light as a leaf, thin as a pin will sink right in. Why does this happen? Let me think. So ये जो पोएम है, ये जो पोएम हमको कह रही है कि एक वुडन बोट, एक जो वुडन बोट होती है ना, एक लकड़ी की जो बोट है वो पानी में तैरती है। ऑब्वियसली हमने सारी बोट्स देखा है जो पानी में तैरते हुए जाती हैं, right. But a needle will sink. Needle यानी एक छोटी सी सुई है वो तो डूब जाती है पानी में, और जो हमारी बोट है वो आराम से तैरते हुए जाती है। Why does this happen? ऐसा क्यों होता है? जो एक आयरन शिप है, आयरन शिप यानी लोहे की जो शिप है वो भी सिंक कर जाती है वाटर में, बल्कि वो कितनी ज़्यादा हैवी होती है, राइट, वो तो बहुत हैवी होती है। वहीं जो निडल है जो बहुत ही ज़्यादा हल्की, एक लीफ की तरह, एक पत्ती की तरह हल्की होती है हमारी सुई, और बिल्कुल पतली सी होती है लाइक अ पिन, वो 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 क्या होती है, वो तो डूब जाती है। सो, ऐसा सिंक हो जाती है ना, डूब जाती है। सो, ऐसा क्यों होता है, ऐसा हमें सोचने की ज़रूरत है कि why this happens, ऐसा क्यों होता है। अभी तो हमने ये पढ़ा था, अभी तो आप कहोगे कि मैम ने हमको बताया था कि अगर पानी का वेट जो हो <clears throat> पानी का वेट अगर ज़्यादा हो और थिंग का वेट अगर कम हो तो वो फ्लोट होने लगेगी। और यहाँ पे जो बात है ये तो ये बात नहीं मान रही है, पानी तो बहुत सारा होता है, बट जो हमारी पिन है वो क्या होती है, डूब रही है। सो, ऐसा क्यों हो रहा है? <clears throat> सो, हम एक पोएम को एक बार और पढ़ते हैं। Poem is a wooden boat in water will float but a needle will sink. Why does this happen? Let me think. Iron ship will also float though it's much heavier than my boat. But a needle light as a leaf, thin as a pin, why will sink right in? Why does this happen? Let me think. So this is a poem जो किसने लिखी है? इसने लिखी है शशर शोभा अस्थाना। शशिधर शोभा अस्थाना ने ये पोएम लिखी है। ओके, now move ahead. अगर हम आगे बढ़े तो नेक्स्ट is, अब आपको कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने हैं। अभी हमने कुछ एक्सपेरिमेंट्स के बारे में क्या किया, रीड आउट किया। अब आपको कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने हैं, जो एक्सपेरिमेंट्स मैं आपको बताऊंगी, that experiments you will do. Okay, so do this experiments in group of four friends. How many friends? Four friends के ग्रुप में आपको ये एक्सपेरिमेंट्स करना है। Each group will need a big pot filled with water and the things listed in a table. So आपको क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी एक्सपेरिमेंट के लिए? एक बड़ा सा पॉट जिसमें फुल ऑफ वाटर, वो पूरा वाटर से भरा हुआ होना चाहिए, राइट right? और कुछ चीज़ें जो मैं अभी आपको बताऊंगी वो लिस्ट में वो चीज़ें आपको कलेक्ट करनी है। Put each thing one by one in a water and observe. Write your observation in the table given on the next page. So next page पे पेज नंबर इकसठ पे है अभी हम, पेज नंबर बासठ पे आपको क्या दिया है, टेबल दिया है, उसमें कुछ लिस्ट है, वो चीज़ें आपको कलेक्ट करके अपने पास रख लो और एक पॉट में फुल ऑफ वाटर अपने पास रख लो। मैं जैसे वो चीज़ों का नाम लूँगी आपको क्या करना है, वो चीज़ को पानी में पुट करना है और देखना है कि क्या होता है। क्या करोगे आप, ऑब्जर्व करोगे। So you have to observe कि क्या होता है उसके बाद, राइट।
Okay, so let's move to the table and page number sixty two. Page number sixty two पे आपकी ये टेबल आपको शोन है। उसमें सबसे पहले क्या है, एम्प्टी बोल। एम्प्टी बोल यानी खाली कटोरी। सो, आपको सबसे पहले की चीज़ क्या चाहिए, खाली कटोरी चाहिए, तो वो आप अपने पास रख लो। अब जब आप खाली कटोरी को, और आपको करना क्या है, मार्क राइट। राइट मार्क कब करोगे, अगर चीज़ तैर रही है पानी में तो। अगर चीज़ फ्लोट हो रही है, the thing is floating on the water, so आपको put a right mark. Okay, and if it a sink, sink यानी अगर डूब जाती है तो you have to put a wrong mark. Okay, so क्या करना है आपको, एम्प्टी बोल। अगर आप एम्प्टी बोल देखोगे, सो एम्प्टी बोल आप पानी में पुट करो, क्या हो रहा है, is it sink और is it float? क्या होगी वो, सिंक होगी कि फ्लोट हो जाएगी? तो वो सिंक हो जाएगी, राइट। वो डूब गई। क्यों? क्योंकि उसका वेट जो था पानी से वो ज़्यादा था, तो क्या हो गई, वो डूब गई। सो, हम क्रॉस मार्क करेंगे, right. Next, after putting in six seven pebbles one by one, iron nail और पिन। अब आपको क्या करना है, आयरन नेल, कील होती है जो हम वॉल में ठोकते हैं ना, वो कील, उसको कहते हैं आयरन नेल, या फिर कोई भी सेफ्टी पिन, छोटा पतला सा पिन, वो क्या होगा, उसको आपको करके देखना है क्या, और ऐसे एक नहीं डालना है, कम से कम सिक्स और सेवन एक साथ आपको उसमें पुट करने हैं। So you have to see कि वो फ्लोट होती हैं कि वो सिंक हो जाती हैं, क्या वो तैरेंगी कि वो सिंक हो जाएंगी। So put in a water and see, so it will sink, again वो सिंक हो जाएंगी, राइट right? अगर आप आयरन नेल डालोगे तो वो क्या होंगी, वो सिंक हो जाएंगी। Next next is match stick. Match stick is very light. Match stick यानी माचिस की तीली। सो, जब आप वो वाटर में पुट करोगे तो वो क्या हो जाएगी, वो फ्लोट करने लगेगी, राइट right? आप वाटर में पुट करके देखो, match stick will float because it's of a right light. Okay, next, empty plastic bottle with its lid closed. Empty plastic bottle, अगर कोई भी प्लास्टिक की बॉटल है जो कि खाली है, ओके, उसको आपको ऊपर से क्लोज होनी चाहिए, ओपन नहीं होनी चाहिए, वो क्लोज होनी चाहिए। ओके, मतलब उसका जो कैप है उसको आपको बंद रखना है। अगर आप वो डालोगे पानी में तो क्या होगा, वो फ्लोट होगी कि वो सिंक हो जाएगी। So it will also float, it will also float. Why it will float? It will, why it will float? Because it is of light weight, okay, because it's empty, वो तो खाली है ना, तो वो float हो जाएगी। अगर वो भरी होती तो तो वो नहीं हो पाती, वो पानी में नीचे चली जाती, डूब जाती। Next, bottle half filled with water and bottle full of water. तो जो बॉटल हाफ फिल्ड होगी, बॉटल फुल होगी, उसका क्या होगा, that is also you have to write. ऐसे ही करके सारे एक्सपेरिमेंट्स आपको करने हैं और राइट मार्क करना है एंड क्रॉस मार्क करना है। जो फ्लोट होगा उस पर राइट मार्क और जो सिंक हो जाएगा उस पर हम क्रॉस मार्क करेंगे। Okay, So next है बॉटल फुल ऑफ वाटर, ये हो गया। Aluminium foil from a medicine packing and open spread out, press tightly into a ball in a cup like a shape. So आपको एल्यूमिनियम फॉइल लेनी है। एल्यूमिनियम फॉइल को सबसे पहले क्या करना है, ओपन एंड स्प्रेड आउट, यानी उसको डायरेक्टली आपको डाल के देखना है। एल्यूमिनियम फॉइल जो आती है उसको देखना है पानी में डाल के क्या होता है। फिर pressed tightly into a ball, एक बॉल में टाइटली प्रेस करके एल्यूमिनियम फॉइल को हम डालेंगे इनटू the water. Next है in a cup like shape, अगर एल्यूमिनियम फॉइल को हम कप लाइक शेप में उसको एल्यूमिनियम फॉइल का यूज करेंगे। फिर अ सोप केक और लास्ट में soap cake on a small plastic plate, a piece of ice. So ये सारी चीजें आपको ये एक्सपेरिमेंट करके देखना है। Okay, try it out and put a right if it floats and put cross if it sink. Okay, like this you have to do this activity, okay, this experiment. Okay, now next next is find out from the other group which things floated and which things sank in the water. So आपको other group से भी पूछना है कि क्या क्या चीजें float हुई और क्या क्या चीजें sank हुई। Okay, so a ball, a saffron, a styrofoam ball, et cetera can float on the water. A iron nail, a key, et cetera will sink in a water. So जो बॉल है वो क्या हो रही है, वो पानी में फ्लोट हो रही है। क्यों? क्योंकि वो लाइट वेट है। वहीं पे जो आयरन नेल, आयरन नेल कैसी होती है, लोहे की नेल जो है वो सिंक हो जाती है। एंड कीज भी हैवी, की भी बहुत हैवी होती है, बॉल से तो हैवी होती है, तो वो भी क्या होती है, वो भी क्या हो जाएगी, सैंक हो जाएगी, यानी डूब जाएगी पानी में जैसे आप पानी में डालोगे। Okay, next, okay, so you have to complete this. जो यहाँ पे डैश दिए हैं ना, आपको यहाँ पे कंप्लीट करने हैं। The iron nail dash in water but the katori dash, I think this happen because. So answer is iron nail sank in water but the katori floated. I think this happened because iron nail could displace less amount of water than what displayed by the katori. So katori क्या है, जितना water था उसके हिसाब से कटोरी का जो weight था वो less था, इसलिए वो क्या हो गई, वो float हो गई। वहीं पे जो iron nail को water चाहिए, आयरन नेल को वाटर थोड़ा सा चाहिए, उसमें वो फ्लोट हो सकती थी, बट यहाँ पे वाटर बहुत ज़्यादा था तो आयरन नेल क्या हो गई, वो सैंक हो गई। सो, जो कहा गया, I think this happen because iron nail could display less amount of water than the water displayed by the katori, because katori क्या है, लाइट वेट है, तो कटोरी सैंक हुई। वही आयरन जो थी हैवी थी, आयरन नेल क्या हो गई हमारी, हमारी सैंक हो गई। एक आयरन नेल नहीं डाली थी हमने, six to seven iron nails डाली थी, तो वो सैंक हो गई, क्या हो गई, डूब गई। Okay, Next, the empty plastic bottle dash on water, the bottle filled with water dash, because again same thing, जो empty plastic bottle है वो कैसी है, light weight होगी यानी हल्की होगी। वहीं पे जो बॉटल है वो फुल ऑफ वाटर है, वो भारी हो गई। हल्की जो एम्प्टी बॉटल है वो ऑफकोर्स है हल्की होगी, जो खाली है कुछ नहीं है उसमें तो वो हल्की बॉटल है, जिसमें फुल ऑफ वाटर है वो भारी बॉटल हो गई। सो ऑब्वियसली अगर जितना वाटर अवेलेबल है वो भारी बॉटल के हिसाब से बहुत कम है, तो जो हैवी बॉटल है वो क्या हो जाएगी, डूब जाएगी, एंड जो लाइट बॉटल है वो क्या होगी, it will float. So the empty plastic bottle floated, the bottle filled with water sank because the filled bottle could display less amount of water compared to its weight. So वही सेम थिंग कि जो फिल्ड बॉटल है उसको ज़्यादा और वाटर की ज़रूरत है, उसको कम वाटर लगा तो वो वही हम समुंदर में डालेंगे भरी हुई बॉटल तो वो भी फ्लोट करने लगेगी। सो, वही बात है, जो वाटर अमाउंट चाहिए था उसको वो कम था, वाटर का अमाउंट कम था, उसका वेट ज़्यादा था तो वो डूब गई। वहीं एम्प्टी बॉटल का जो वेट था वो कम था और वाटर अवेलेबल ज़्यादा था तो वो फ्लोट करने लगी। Are you able to get this? Okay, then next, the aluminium foil dash when it was spread out. When pressed tightly into a bottle, it dash. This may have happened because. So जो एल्यूमिनियम फॉइल थी हमारी वो फर्स्टली क्या हुई, फर्स्टली स्प्रेड आउट थी, नॉर्मल थी, लाइट वेट था, तो वो फ्लोट हो गई। So when it was separated, spread out, but when it pressed tightly in a ball, अगर टाइटली इसको स्प्रे उसको प्रेस कर लिया बॉल के साथ, सो, वो क्या हो गया, वो हैवी हो गई और this may have happen, तो वो डूब गई, सैंक हो गई। ये क्यों हुआ? Because of aluminium foil spread out could display more water compare to its weight. So जो स्प्रेड आउट थी वो उसके लिए ज़्यादा पानी था, वो लाइट वेट थी, वो फ्लोट हो गई। वहीं जब वो हैवी बन गई तो वो सैंक हो गई। सो बेसिकली हमने ये समझा कि जो चीज़ हैवी है according to the water available with us, okay, अगर वाटर हमारे पास फुल ऑफ बकेट है, फुल ऑफ बोल है, कितना वाटर है उसके अकॉर्डिंग ही चीज़ें उसमें डालनी चाहिए, then it will float. जितना भी वाटर आपके पास है उससे अगर लाइट वेट चीज़ें डालोगे तो it will float, उससे हैवी चीज़ें डालोगे it will sank. Okay, so this is it. So basically अभी चैप्टर is not completed, अभी काफ़ी कुछ लर्न करना चैप्टर में बचा है, बट हाँ हमने चैप्टर के बारे में क्या पढ़ा, हमने चैप्टर के बारे में ये पढ़ा कि the amount of water should be more than the weight of the thing. अगर वेट ऑफ the thing से अमाउंट ऑफ वाटर ज़्यादा होगा तो it will float, अगर चीज़ की जो वेट है वो कम है तो वो फ्लोट होगा, वहीं चीज़ का वेट ज़्यादा है तो वो डूब जाएगा, वो सैंक हो जाएगा। ओके, अभी और क्वेश्चंस एंड आंसर्स करेंगे तो you will get more clarity in this thing. Okay, so I will come with more videos. Till then you have to watch more and more videos on Magnet Brains because Magnet Brains provide free education. Thank you.